हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? So finally welcome again to all of you to my channel Biology Bournvita. तो अच्छे से आपको Bournvita का स्वाद आ रहा होगा और बायोलॉजी को आप अच्छे से आप line to line concept basis पे पढ़ रहे होंगे अलॉन्ग विद वर्ड मीनिंग। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आप वीडियो देखने के बाद इसको रट्टा मार रहे होंगे। मेरा मकसद ही है कि बायोलॉजी को जो दिमाग में बैठा हुआ है ना कि रट्टा मार के अपने आप कर सकते हैं, इसको हटाना, क्योंकि ये 50% सिलेबस कवर करता है। और इस बार 2022 की NEET में बायोलॉजी ने ही सबकी जान ले ली है। इतना टफ क्वेश्चन आया था कि आधे से ज़्यादा जिन्होंने एनसीईआरटी पढ़ी नहीं थी ढंग से, उनका तो काम तमाम हो गया है। अब या तो वो अपना ऑप्शन चेंज करेंगे या दोबारा से ड्रॉप करके फिर से तैयारी करेंगे अब सीरियसली कि अब मिस ना हो। 50% क्वेश्चन, 90 क्वेश्चन, 360 मार्क्स अकेला बायो से आ रहा है, ये कैसे रट्टा मार सकता है कोई भी? 2022 इसका एग्जाम्पल है। तो एनसीईआरटी ही पढ़ना है बच्चों। मैंने हर एक क्वेश्चन को इस साल के एनसीईआरटी से कहाँ से कौन से पेज कौन से लाइन से आया था, मैंने 90 क्वेश्चंस का पूरा डिटेल एनालिसिस किया हुआ है, उसको आप देख लेना। सेल्फी विद साइंस मेरा दूसरा चैनल है, उसके अंदर में। और अगर आपको लगता है पसंद आ रहा है तो उसको सब्सक्राइब कर लेना, इससे कारण कि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और वीडियोस मिलते रहें। तो हम अपने नए वीडियो पे आते हैं, नए टॉपिक पे, जिसको वायरस कहते हैं। हमने किंगडम मोनेरा, फंगी और प्रोटिस्टा कर लिया है। अब वायरस के बारे में आते हैं। वायरस क्या है? वायरस गोविंदा के उस डायलॉग की तरह है, गाने में जो गा रहा होता है मरते दम तक वाली पिक्चर में, अगर आपको पुरानी याद हो, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ ओ साथी मरते दम तक। ये एक ऐसा पैरासाइट है, ये एक ऐसा परजीवी है जो जब चला जाता है तो तब तक नहीं छोड़ता जब तक दूसरा मर नहीं जाता। तो ये इस तरीके का एक परजीवी या पैरासाइट है, इसको ओब्लिगेट पैरासाइट कहते हैं। तो वायरस क्या है? एक टाइप का ओब्लिगेट पैरासाइट है जो अपने होस्ट के बिना नहीं रह सकता। ओब्लिगेट मीन्स जिसके लिए एक सेल या एक होस्ट या उसका मेहमान चाहिए ही चाहिए। तो ये एक ओब्लिगेट पैरासाइट है बच्चों। ये एक ऐसा एंटिटी है, एक इसको हम ऑर्गेनिज्म नहीं कह सकते क्योंकि ऑर्गेनिज्म है ही नहीं, इसको एंटिटी बोलते हैं क्योंकि ये एक ऐसा एंटिटी, एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो लिविंग सिस्टम के बाहर इनर्ट है, मीन्स नॉन लिविंग है। सो it is inert. ये एनसीईआरटी में लाइन लिखी है, inert outside living cell. Living cell के बाहर ये एक इनर्ट स्ट्रक्चर है, इनएक्टिव है, बाहर इसकी कोई पहचान नहीं है। जैसे ही ये सेल के अंदर आता है ये अपनी एक्टिविटी चालू कर देता है और होस्ट सेल की मशीन को यूज़ करके सारा अपने आप काम करता है। इतना तो जिद्दी है ये। क्या आप इतने जिद्दी हो कि ऐसे ही यूट्यूब चैनल से फ़ायदा उठा करके अपने लिए एक सीट ले सको नेक्स्ट ईयर?
वायरस से कम जिद्दी हो ना, जिद करो, जीतना है तो जिद करना है, और जिद ऐसी करनी है कि मेरे से अच्छा कोई ना हो, मैं तो सीट लेके रहूँगा, बाकी मुझे नहीं पता। तो ये वायरस भी ऐसी है, सीखने की चीज़ है ये वायरस। ये एक ऐसा पैरासाइट है जो मार के ही दम लेता है। आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो जीत के ही दम लेगा। वायरस और आप में कंपटीशन है, देखते हैं कौन जीतता है। तो ये इनर्ट है, आउटसाइड लिविंग सेल, और जैसे ही सेल के अंदर आता है, जैसे ही ये इनसाइड सेल, सेल के अंदर होता है, ये एक्टिव हो जाता है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये बाउंड्री लाइन पे है लिविंग और non living? Living non living की बाउंड्री लाइन पे वायरस होता है, ये एक फैक्ट है। बट वायरस है क्या, इसका फुल फॉर्म क्या है? एक ये शॉर्ट फॉर्म से वायरस बना हुआ है, मैं बताता हूँ। देखो, it is vital information resource under siege. Important information resource जब किसी के काबू में आ जाए तो समझो वायरस आ गया है। एक सेल का इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसका न्यूक्लियस होता है, तो वायरस न्यूक्लियस पे अटैक करके उसको गुलाम कर देता है और अपने लिए काम करवाता है। तो वायरस का फुल फॉर्म शायद पता नहीं होगा, नोट कर लेना अच्छे से और पूछना किस किस को आता है। ठीक है, आगे चलते हैं, वायरस की थोड़ी हिस्ट्री पे आते हैं। कुछ ऐसी हिस्ट्री जो कि एनसीईआरटी में नहीं दी गई है लेकिन उसके साथ लिंक में है, तो हम हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको थोड़ा वायरस के बारे में डिटेल में स्टार्टिंग से बताते हैं। हॉलैंड, हॉलैंड में around the time of 1874 scientist Adolf Meyer, Adolf Meyer ये अपने गार्डन में घूम रहे थे और इन्होंने देखा टोबैको इन्होंने ग्रो किया था, तंबाकू कहते हैं। टोबैको प्लांट की लीफ जब इन्होंने देखी तो इनको कुछ उस पत्ती में अजीब सा अनयूजुअल लगा। उनको क्या दिखा, कुछ पत्तियों में, ये पत्ती थी उसमें कुछ ऐसे वाइट स्पॉट पड़ गए थे हल्के हरे रंग के। पत्ती तो हरे रंग की होती है, उस स्पॉट की वजह से उसका रंग थोड़ा पैरेट ग्रीन हो गया था, हल्का हरा हो गया था। तो यहाँ पे उन्होंने उसको बहुत अनयूजुअल सा नाम दिया क्योंकि वो नॉर्मल पत्ती कलर था ही नहीं। नाम क्या रखा, मोज़ैक, मोज़ैक कैंक्रेथ। मोज़ैक होता है appearance of light and dark green patches on the surface of the leaf. तो ये मोज़ैक वर्ड आगे आएगा टोबैको मोज़ैक वायरस में। तो ये शुरुआत किसने किया था, एडोल्फ मेयर ने। ये परेशान हो गए कि ये कैसे हुआ। इन्होंने उस पत्ती को तोड़ा और जानने की कोशिश की कि क्या इसमें हो सकता है, बट ये कुछ बता नहीं पाए। लेकिन ये ऑब्जर्वेशन की शुरुआत एक इंपॉर्टेंट शुरुआत थी जो कि आगे जाके वायरोलॉजी मीन्स वायरस की स्टडी के डिपार्टमेंट में एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन लाई थी, क्योंकि सबसे पहले ऑब्जर्व इन्होंने किया था। उस समय वायरस के बारे में कुछ नहीं पता था, लेकिन ये अनयूजुअल चीज़ तो अजीब ही थी।
तो हुआ क्या, कुछ टाइम के बाद में लुइस पास्चर का एक स्टूडेंट था 1884 में, जिसका नाम था चार्ल्स चैम्बरलैंड। चार्ल्स चैम्बरलैंड। अब इसने क्या किया था, लुइस पास्चर को फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहते हैं, बैक्टीरिया के बारे में बहुत पढ़ा उन्होंने, वही उनके स्टूडेंट्स पढ़ते थे। तो लुइस पास्चर और इनके सबने मिल करके क्या किया था, एक पोर्सिलिन फिल्टर बनाया था जिसमें कि छोटे से छोटा बैक्टीरिया भी आराम से फिल्टर की पकड़ में आ जाता था। और उस समय की दुनिया में यही था कि सबसे छोटा बैक्टीरिया है, उससे छोटा कुछ है ही नहीं। तो उन्होंने एक ऐसा जाल टाइप बनाया जहाँ पे अगर उसको फिल्टर करेंगे सोल्यूशन को तो छोटे से छोटा बैक्टीरिया भी उसमें पकड़ में आता है। जैसे चाय पत्ती छानते हैं, चाय ऊपर नीचे चली जाती है, चाय पत्ती ऊपर जाती है, तो ऐसे छोटे से छोटा बैक्टीरिया भी फिल्टर हो जाता था। तो इसको क्या बोलते हैं, चैम्बरलैंड बैक्टीरियल फिल्टर पेपर। तो ये उस समय बन चुका था। अब इसको किसने यूज़ किया, ये देखो 1892 में रशियन इवानोस्की ने इसको यूज़ किया। किसको, बैक्टीरियल फिल्टर पेपर को। इन्होंने क्या बनाया था, बैक्टीरियल फिल्टर पेपर। ध्यान रखना है, मैं अभी एनसीईआरटी में आपको लाइन टू लाइन पढ़ाऊंगा और ये मैक्सिमम पढ़ाते और पढ़ते समय लोग मिस कर देते हैं, मैंने आपको लिंक देके पढ़ा दिया। सो इवानोस्की ने क्या किया, एडोल्फ मेयर की टोबैको की लीफ जिसमें मोज़ेक पैटर्न थे, उस लीफ को, टोबैको लीफ को एक्सट्रैक्ट बनाया। एक्सट्रैक्ट में इसका सोल्यूशन बनाया। सोल्यूशन बनाया क्यों? क्योंकि जब इसने कहा था कुछ ना कुछ गड़बड़ है तो बता नहीं पाया था, तो सोचा कि बैक्टीरिया सबसे छोटा है, उससे ज़्यादा छोटा कुछ है ही नहीं, तो मैं इसके सोल्यूशन बनाता हूँ चाय की तरह और इससे छान दूंगा, और छान दूंगा तो सबसे छोटा बैक्टीरिया पकड़ में आ जाएगा, मेरे को कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा कि मैंने छोटा बैक्टीरिया ढूंढ लिया है, मैंने इस बीमारी का इलाज ढूंढ लिया है। तो उसने वही किया, लीफ के एक्सट्रैक्ट को लिया, सोल्यूशन बनाया और छान दिया किसमें, पोर्सिलीन के बैक्टीरियल फिल्टर पेपर में। हुआ क्या, कुछ भी नहीं आया, सब कुछ नीचे चला गया, उस फिल्टर पेपर में कुछ बचा ही नहीं, दिखा ही नहीं। इसका दिमाग घूम गया, ये तो खुश हो रहा था कि मेरे को तो मिल जाएगा प्राइज, लेकिन सब कुछ नीचे आ गया। तो इसने क्या बोला कि कुछ ना कुछ जहर है, कोई ना कोई पॉइजन है जो इस पत्ती के अंदर में उसका कलर चेंज कर रहा है। बैक्टीरिया तो नहीं हो सकता क्योंकि बैक्टीरिया छोटे छोटा वहाँ ट्रैप हो रहा था, वो सारा निकल गया। It must be some poison, ये पॉइजन है जो कि यहाँ पे उसको डैमेज कर रहा है। और पॉइजन को ग्रीक में वायरियन, जिसको बाद में वायरस का नाम दिया गया। तो इवानोव्स्की का कंट्रीब्यूशन ये था, उसने बोल दिया बैक्टीरिया तो नहीं है जी, जो बाकी सब बोल रहे थे छोटा बैक्टीरिया वो तो नहीं है। तो अब आगे क्या, आगे साइंटिस्ट बेजिरंकिया, बेजरंकिया, इसने भी वही एक्सपेरिमेंट किया, फिल्टर पेपर लेकर के और उसको छान दिया, और जब निकला तो उसने आगे क्या किया, उसी एक्सट्रैक्ट को एक हेल्दी लीफ के ऊपर डाल दिया, एक ऐसी पत्ती जिसमें कुछ नहीं था। तो जब उसके सोल्यूशन को उसने हेल्दी लीफ में डाला तो उसके अंदर भी मोज़ेक पैटर्न आ गया। इसका मतलब सिर्फ उसी पत्ते में नहीं था, वो जो पॉइजन है वो जिंदा है, वो मरा नहीं है, वो जहर जिंदा है और दूसरी हेल्दी पत्तियों को नुकसान पैदा कर रहा है। तो इसने यहाँ पे क्या नाम दिया उसको, उस फ्लूइड को, कॉन्टैजियम विवम फ्लूइडम। कॉन्टैजियम विवम फ्लूइडम। कॉन्टैजियम का मतलब होता है पॉइजनस, जो कॉन्टैजियस है। विवम होता है लिविंग, फ्लूइडम फ्लूइड मीन्स वो एक्सट्रैक्ट जो इवानोव्स्की ने निकाला था, बताया था कि ये जहर है, ये जहर कुछ ऐसा वैसा नहीं है, ये जहर दूसरे जिंदा को भी जहर बना रहा है, उसमें भी वही नुकसान पैदा कर रहा है। तो ये बेजरंकिया ने कह दिया था। अब टाइम बीतता है, क्योंकि इतना छोटा कंटेंट है और उस समय की दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं था जो कि छोटे-छोटे कंटेंट को पकड़ लें। बट आगे टाइम क्या बीता, अराउंड द टाइम ऑफ 97 दो साइंटिस्ट थे, नॉल एंड रुस्का, इन्होंने सबसे बड़ी चीज को बनाया जिसके थ्रू आज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या जो भी मॉलिक्यूलर बेसिस की स्टडी होती है वो इनके टेक्निक के बेसिस पे होती है। It was electron microscope. इन्होंने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप को बना दिया था 1927 में। अब बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री की एक नई दुनिया सामने आ गई, नई दुनिया जो कि किसी ने देखा ही नहीं था, यहाँ पे ये दिखा सकते थे। इसी के बेसिस पे 1935 में साइंटिस्ट स्टैनले ने फाइनली इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यूज करते हुए उस तंबाकू की पत्ती में जो जहर था उसको इनर्ट फॉर्म में आइसोलेट कर लिया, निकाल लिया, पकड़ लिया इसने। सोचो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप नहीं होता आज सिलेबस कितना आसान होता। अब इसको तारीफ करें कि इसको क्या भाई क्यों परेशान करते हो इन सबको, करना पड़ेगा। तो स्टैनले ने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के थ्रू उस फ्लूइड को जमा दिया, क्रिस्टलाइज कर दिया दही की तरह, और फिर बाद में रॉड शेप का एक अलग से स्ट्रक्चर निकला जिसको आज हम वायरस कहते हैं। तो वायरस का कंट्रीब्यूशन इसको जाता है क्योंकि इसने सबसे पहले क्रिस्टलाइज करके, क्रिस्टलाइज क्या होता है, नॉन लिविंग को क्रिस्टलाइज करते हैं, तो क्रिस्टलाइज करके वायरस को निकाला था, नाम था टी एम वी। देखो ये वर्ड तो आ गया था। टोबैको एडोल्फ मेयर ने ढूंढा, मोज़ेक पैटर्न उसने ढूंढा, किसकी वजह से था? जहर की वजह से, मोज़ेक वायरस। तो टोबैको मोज़ेक वायरस की डिस्कवरी फाइनली हो चुकी थी। देन साइंटिस्ट बॉर्डन, एंड प्रियरी, इन्होंने वायरस के केमिकल स्ट्रक्चर की स्टडी की। केमिकल मीन्स वायरस बना किससे है। तब इन्होंने बताया कि वायरस बना है जेनेटिक मटेरियल से, इसमें जेनेटिक मटेरियल और प्रोटीन होता है। तो ये दो कंटेंट से मिलकर बना है, जेनेटिक मटेरियल एंड प्रोटीन। ये सारी वायरस की हिस्ट्री है। हर चीज़ को ध्यान से करना है। हालांकि कुछ इसमें से एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन लिंक में है तो मैंने आपको बता दिया है, बच्चों ध्यान देना है। अब आते हैं इसके स्ट्रक्चर पे, मीन्स इसके जो केमिकल स्ट्रक्चर है उस पे आते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ वायरस, जैसे कि मैंने बताया कि इसके पास दो मेन कंटेंट होते हैं, दो कंटेंट से मिलके ये बना होता है। वन इज जेनेटिक मटेरियल, दूसरा है इसका प्रोटीन जो इसके बाहर होता है। जेनेटिक मटेरियल अंदर होता है, इनसाइड पैकिंग के फॉर्म में, और ये कवर करता है जेनेटिक मटेरियल को। इट कवर्स जेनेटिक मटेरियल, ये ध्यान रखना है। तो प्रोटीन एक कवरिंग के फॉर्म में, जैसे हम लड्डू मिठाई का डब्बा लेके आते हैं, लड्डू क्या है उसका जेनेटिक मटेरियल, बाहर जो डब्बा है वो क्या है, प्रोटीन है। तो इस प्रोटीन के यूनिट को कैप्सिड, जो कि कैप्सोमेयर से बने होते हैं, ये प्रेजेंट होता है इसमें बाहर से, प्रोटीन एंड जेनेटिक मटेरियल। अब जेनेटिक मटेरियल कैसा है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये जेनेटिक मटेरियल इनमें डीएनए भी हो सकता है या और है आरएनए। ध्यान रखना है बच्चों, डीएनए और आरएनए दोनों एक साथ नहीं हो सकते। जेनेटिक मटेरियल कहीं पे भी नहीं है, डीएनए और आरएनए। और आरएनए जेनेटिक मटेरियल सिर्फ वायरस में है, ये ध्यान रखना है। बाकी आरएनए जेनेटिक मटेरियल कहीं नहीं है। RNA genetic material only in virus, लिख देता हूं, ये ध्यान रखना है, कॉपी निकाल के लिख रहे हो ना, ओनली इन वायरस। फोटो नहीं खींचना है, लिखोगे तो याद होता है, फोटो खींचने से भूल जाते हैं, डिलीट हो जाते हैं वो। तो ये सिर्फ वायरस में होता है। तो ऐसे वायरस जिनका आरएनए जेनेटिक मटेरियल है उनको कहते हैं रेट्रोवायरस। ये रेट्रोवायरस होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, रेट्रोवायरस आरएनए जेनेटिक मटेरियल। डीएनए तो होता ही होता है, डीएनए क्या है, यूनिवर्सल जेनेटिक मटेरियल है, बट आरएनए वायरस में भी होता है, लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकता, दोनों एक साथ नहीं हो सकता, ये ध्यान रखना है। अब देखो ये भी कैसे होता है, DNA genetic material single standard भी होता है। सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए नहीं सुना ना, हमारे सब में सब कुछ होता है। ये सिंगल स्टैंडर्ड भी होता है जेनेटिक मटेरियल, और ये डबल स्टैंडर्ड तो खैर है ही। यूनिवर्सल जेनेटिक मटेरियल कैसा है? डबल स्टैंडर्ड है, ये डबल स्टैंडर्ड है। दोनों में से डीएनए में कैसा भी जेनेटिक मटेरियल सिंगल भी हो सकता है, डबल भी, मीन्स एक लाइन वाला डीएनए और ये ऐसे, ये भी हो सकता है। सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए प्रेजेंट होता है five into one seventy four virus में, वेरी इंपॉर्टेंट, ट्वेल्थ में पढ़ोगे इसको आप आगे नाम में चैप्टर सिक्स में। और जो डबल स्टैंडर्ड होता है ये टी टू बैक्टीरियोफॉज में होता है, बैक्टीरियोफॉज, टी टू बैक्टीरियोफॉज। बच्चों फौज का मतलब वायरस होता है, ध्यान रखना है। फौज का मतलब वायरस है। वायरस जो बैक्टीरिया को अटैक करता है टी टाइप टू सेकेंड का होता है, इसको टी टू बैक्टीरियोफॉज कहते हैं। टी का मतलब यहाँ पे साइंटिस्ट के नाम से है, जिसको टुआट कहते हैं। टुआट ने ऐसे बैक्टीरियोफॉज मीन्स वायरस को ढूंढा था। ठीक है बच्चों, सो डीएनए क्या है? सिंगल स्टैंडर्ड, डबल स्टैंडर्ड दोनों ही टाइप का प्रेजेंट होता है। इसी तरीके से आरएनए भी जेनेटिक मटेरियल है और ये भी सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में हो सकता है या डबल स्टैंडर्ड फॉर्म में हो सकता है। देखो वायरस में कितनी वेरिएशन है जेनेटिक मटेरियल में। Single standard RNA virus corona बहुत तंग किया भाई दो साल इसने। कोरोना वायरस क्या है? Single standard RNA genetic material है। एचआईवी जिससे एड्स होता है, इसके बाद सिंगल स्टैंडर्ड जेनेटिक मटेरियल है। Double standard wound tumour virus के पास होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बच्चों ध्यान से लिख लेना। आपको अलग-अलग चैनल से या जगह से मिले तो आप यहाँ देखो सब कुछ एक जगह पे मैंने आपको नोट्स लाइव बना के दे रहा हूँ, तो आप लिख लो उसको ध्यान से, ध्यान से लिख लो उसको। डीएनए सिंगल स्टैंडर्ड है five into one seventy four virus, double standard है टी टू बैक्टीरियोफॉज, एनसीईआरटी में डायग्राम बना हुआ है रॉकेट की तरह ये। आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड है, आरएनए डबल स्टैंडर्ड है। तो ये जो है ये स्ट्रक्चर आपका इसका जेनेटिक मटेरियल का डिटेल है। अब आते हैं इसके दूसरे डिटेल पे, प्रोटीन्स। जो प्रोटीन्स हैं इसकी वजह से, प्रोटीन्स की वजह से इनके डिफरेंट शेप बनते हैं, ये डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप में होते हैं। They can be helical, जैसे सीढ़ी होती है घुमावदार, हेलिकल शेप में हो सकते हैं। They can be polyhedral, different directions हो सकते हैं। तो ये शेप्स प्रोटीन की वजह से बन रहे हैं। I hope कि आपको ये स्ट्रक्चर क्लियर हो गया होगा, वायरस का स्ट्रक्चर। ठीक है, चलें आगे। चलो नोट्स बनाते रहना बच्चों, जो ड्रॉप कर रहे हैं अब ध्यान रखें कुछ भी चीज़ ओरली ना पढ़ें, रट नहीं सकते इसको, आपको लिख लिख के याद करना ही पड़ेगा। देखो नेक्स्ट पे आते हैं, वायरस का इम्पोर्टेंस क्या है? आपको लगता है इसका कुछ फ़ायदा हो सकता है हमारे लिए? फ़ायदा नुकसान ही होता है ना। ओब्लिगेट पैरासाइट है, होस्ट के अंदर नुकसान ही करना, मार ही देना इसका काम ही मतलब मार देना, मार के अपनी कॉपी बना के निकाल लेना। इसका फ़ायदा करवाया जाता है, होता नहीं है। कोई भी वायरस अपने आप से फ़ायदा नहीं करता किसी भी ह्यूमंस को, लेकिन फ़ायदा करवाया जाता है। लेकिन पहले हम देखते हैं वायरस का इंपॉर्टेंस जनरली क्या है। ये डिजीज़ कॉज करता है, इट कॉज डिजीजेस। कहाँ कहाँ? प्लांट्स में, एनिमल्स में, ह्यूमंस में, सब में डिजीज़ कॉज करता है ये। कुछ बीमारी के नाम याद आ रहे हैं? प्लांट्स में भी पढ़ा, टोबैको मोज़ाइक वायरस किसमें होता है? तंबाकू की पत्तियों में बीमारी कॉज करता है। क्या क्या कर सकता है ये? मोज़ाइक पैटर्न बनाता है, मीन्स हल्के हरे रंग के धब्बे छोड़ देता है, लाइट कर देता है क्लोरोफिल के कंटेंट को। बाकी दूसरे प्लांट में जो प्लांट डिजीज होती है उसमें ये लीफ कर्लिंग, पत्तियों को मोड़ सकता है, प्लांट की हाइट को रोक सकता है, स्टंटेड ग्रोथ बोलते हैं। तो ये सब सिम्टम्स प्लांट डिजीज में वायरस कर सकते हैं। एनिमल्स में फ्लू है, पॉक्स है, काउ पॉक्स बोलते हैं, ऐसे डिफरेंट टाइप के एनिमल डिजीज़ होती हैं। ह्यूमंस में तो भरे पड़े हैं वायरस में, H I V, AIDS, AIDS disease है, चिकन इन्फ्लुएंजा है, चिकन पॉक्स है। तो बहुत सारी बीमारियां ह्यूमंस में कॉज करता है ये। कोरोना वायरस को कैसे भूल सकते हैं, कोरोना इसी की वजह से होता है, वायरस की वजह से। तो ये डिफरेंट टाइप की डिजीजेस कॉज करते हुए देखे गए हैं। अब इनका फ़ायदा कैसे हो सकता है, ये आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे, लेकिन लिंक है तो यहाँ पे पढ़ते हैं। फ़ायदे में क्या है, बायोटेक्नोलॉजी में अगर कोई भी फॉरेन जीन ह्यूमंस में ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए वायरस का यूज़ करते हैं। वायरस को यूज़ किया जाता है जीन ट्रांसफ़र के लिए, जीन ट्रांसफ़र इनटू ह्यूमंस। अगर हमें एक डिफेक्टिव जीन्स को जो ह्यूमन के अंदर में प्रॉब्लम कॉज कर रहा है उसको हटा करके नया जीन डालना है तो वायरस हमारे लिए वेक्टर की तरह काम करता है। तो साइंटिस्ट ने इसको फ़ायदे में ले आए। रेट्रो वायरस को यूज़ करते हैं इसमें, नेक्स्ट ईयर आप पढ़ोगे इसको। इसी तरीके से कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो कि कैटेगरी है न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस।
न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरसेस क्या करते हैं? ये कुछ रूट बॉर्न पैथोजेंस मीन्स जो फसलें होती हैं जड़ों में जो ऐसे कुछ परजीवी या पैरासाइट्स होते हैं जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, कीड़ों को नुकसान पहुंचाते हैं, मीन्स कीड़े जो है फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, उनके अगेंस्ट ये काम करता है। ये कुछ खास इंसेक्ट को टारगेट करता है जो फसलों को बर्बाद करते हैं। तो यहाँ पे वायरस के कुछ बेनिफिशियल यूज़ आ रहा है। अभी तो उसकी रिसर्च शुरू ही हुई है, इसकी गुत्थी तो बहुत ज़्यादा समय में खुलेगी। देखो ना, एड्स कितने टाइम से लोगों को मार रहा है, लेकिन उसका कोई भी सोल्यूशन तो नहीं निकला है। तो रिसर्च जितना ज़्यादा होगा उतने ज़्यादा हम इनको और अच्छे से जान पाएंगे। जब कोरोना ने अटैक किया था कोविड नाइन्टीन ने, तो उसका देखो कितने समय के बाद उसके सिम्टम्स पता चले हैं, दवाइयाँ निकली और वैक्सीन कितनी देर बाद आई। इसी वजह से उसको पैंडमिक कहा जाता है। तो वायरस को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। ये जब भी आता है तो रूप बदल के आता है, म्यूटेट करके आता है। अभी देखो कोरोना वायरस के कम से कम छः बार म्यूटेशन हो चुका है। और ये कोरोना क्या है, फ्लू वायरस ही एक तरह का है, सिंपल रेस्पिरेटरी सिम्टम कॉज करता है, लेकिन कितने लोगों की जान ले ली इसने, क्योंकि इतना फास्ट म्यूटेट करता है ये। तो ये बच्चों वायरस के बारे में था। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर टू को कंप्लीट करेंगे। जो बाकी छोटे-मोटे टॉपिक हैं, वायरॉइड्स हैं, प्रियॉन्स हैं, माइकोराइजा हैं, लाइकेन्स हैं, या अल्टरनेशन जनरेशन है, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स हैं, इनको हम नेक्स्ट वीडियो में समाप्त करके कंप्लीट करेंगे। और फिर मैं आपको इस चैप्टर के पी वाई क्यू जो पिछले NEET में आए वो कराऊंगा, आप उसको देखते रहना। अभी मैं आपको इसमें वापस एन सी ई आर टी में लेके चलता हूँ। हम एन सी ई आर टी में देखें जो हमने पढ़ा उसको एक बार लाइन टू लाइन अच्छे से। All of us who have suffered from ill effect of common cold or flu know what effect viruses can have on us even if we do associate it with or with condition. Viruses को आर एच classification में जगह नहीं मिली है, मैं पहले बता चुका हूँ। The viruses are non-cellular means बाहर जब हैं तो ये सेल में नहीं है, सेल के बाहर ये क्या है, they, they are characterized by having an inert crystallization outside the cell. Inert means inactive हैं पूरे, ये इनर्ट फॉर्म में होते हैं। ये दो वायरस है, टीएमवी कहते हैं। ये देखो, ये इसके कैप्सिड और प्रोटीन्स हैं, प्रोटीन्स है बाहर, और ये सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है इसका। और ये टी टू बैक्टीरियोफॉज है, बैक्टीरियोफॉज, जिसमें आप देख सकते हो ये पॉलीहेड्रल शेप है इसका, कॉलर है, नेक है और ये टेल है। यहाँ से ये होस्ट के अंदर जाता है, ये आप देख सकते हो। तो ये एनसीईआरटी में है, ध्यान रखना है इसको। अब once they infect a cell, they take over the machinery of the host cell to replicate themselves, killing the host. मैंने क्या कहा था, याद है? छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ ओ साथी मरते दम तक। मार दिया उसको। एक ऐसा साथी है अपने सेल का जो उसको मार देता है उसको। ये would you call viruses living non living, दोनों में आता है। लिविंग क्या है? जेनेटिक मटेरियल है, रिप्रोड्यूस करता है। नॉन लिविंग क्या है? क्रिस्टलाइज होता है, बाहर इनएक्टिव है, पत्थर की तरह है, कुछ पता नहीं चलता है। वायरस मीन्स वेनम और पॉइजनस फ्लूइड, जहर।
दिमित्री इवानोव्स्की 1892, मैंने थोड़ा पहले कहानी बताई आपको। उसने बताया कि कुछ माइक्रोब ऐसे होते हैं जो मोज़ैक डिजीज कॉज करते हैं। मोज़ैक किसने बताया था? मेयर ने। डिजीज ऑफ टोबैको, ठीक है, मैंने पूरी कहानी बता दी आपको। They were found to be smaller than bacteria because they pass through bacterial blue filters. किसने बनाया था फिल्टर ये? चार्ल्स चैम्बरलैन ने। इवानोव्स्की ने इसको यूज किया, ठीक है। मेजरंकिया ने क्या किया, डिमॉन्स्ट्रेट किया कि उसका जो एक्सट्रैक्ट होता है वो इन्फेक्टेड प्लांट को वैसे ही कॉज करता है जैसे एक इन्फेक्टेड प्लांट को ट्रांसफर करते हैं उसमें, तो वो भी एक डिजीज कॉज करता है सेम टू सेम। तो क्या बोला कि ये कॉन्टेजियम विवम फ्लूडम है। स्टैनले 1935 इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवर होने के बाद में बताया कि उसको क्रिस्टलाइज करके किस तरीके से उसको हम शो करते हैं। They are inert outside the specific host cell. देखो ये, ये सेंटेंस दूसरी बार आ रहा है, पिछले पेज में भी था ये। एंड ओब्लिगेट पैरासाइट्स, ठीक है। In addition to proteins, viruses also contain genetic material that could be either RNA or DNA. दोनों में से एक, बट दोनों नहीं होता है, ये बता दिया इसने। अब देखो आगे, no virus contain both DNA RNA. A virus is a nucleoprotein, means nucleus और प्रोटीन होता है जिसमें जेनेटिक मटेरियल इन्फेक्शियस होता है। In general virus that infect plant have single standard RNA and जो एनिमल करते हैं उसमें डबल स्टैंडर्ड आरएनए या डीएनए। देखो सिंगल और डबल स्टैंडर्ड आरएनए और डबल स्टैंडर्ड डीएनए बता दिया है कौन कौन से इसमें, तो सब में आ रहा है। बैक्टीरियल वायरसेस और बैक्टीरियोफॉज, फॉज का मतलब वायरसेस दो जो बैक्टीरिया को अफेक्ट करते हैं, इनमें क्या है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है। मैंने मैप बना दिया है, उसको लिख लेना अच्छे से, ध्यान से देख लेना। प्रोटीन कोट जो है कैप्सिड होते हैं, जो कैप्सोमेर से बने होते हैं और ये अलग-अलग शेप में होते हैं। हेलिकल है, पॉलीहेड्रल है, ज्योमेट्रिकल फॉर्म में होते हैं। वायरस डिजीज कॉज करते हैं। मम्स, मम्स कहाँ होता है? ये पैरोटिड सलिवरी ग्लैंड होता है, उसमें मम्स स्वेलिंग होती है। स्मॉल पॉक्स, ये बीमारी अब जड़ से ख़त्म हो चुकी है, अब नहीं किसी को होती है। हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस होता है और इन्फ्लुएंजा कॉमन कोल्ड को कहते हैं। एड्स भी वायरस से कॉज होता है। प्लांट्स में सिम्टम क्या कॉज करता है? मोज़ेक फॉर्मेशन, हल्के हरे रंग के धब्बे लेना, लीफ मुड़ जाती हैं, कर्ल हो जाती हैं, पीली पड़ जाती हैं और हाइट छोटी हो जाती है, हाइट बढ़ नहीं पाती, नॉट छोटी, हाइट बढ़ नहीं पाती। तो ये सिंपल वायरस के बारे में था। ये मैंने आपको नोट्स के फॉर्म में पहले ही लिखा चुका हूँ, ध्यान से पढ़ना बच्चों। अभी तक टेस्ट और टेस्ट के मैं बताऊंगा आपको करना है, मैं उसमें शेयर कर दूंगा आपको उसमें शीट के ऊपर में, और अच्छे से पढ़ना, पी वाई क्यू जल्दी ही करेंगे। नेक्स्ट आखिरी वीडियो में इस चैप्टर में मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। जब तक देखते रहिए Biology Bournvita, और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दो, हमें भी कुछ आपको बूस्टअप मिले और आपके लिए भी और अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आएँ। मिलते हैं बच्चों जल्दी।